Welcome to online और Offline Gyan channel. My name is Gaurav. दोस्तों, आपको पता ही है मेरे चैनल से ऐसे भी बच्चे जुड़े हुए हैं जिन्होंने आईटीआई किया हुआ है या फिर आईटीआई कर रहे हैं, और ऐसे भी बच्चे जुड़े हुए हैं जो आईटीआई नहीं करना चाहते या फिर आईटीआई नहीं किया हुआ। तो भाई मेरे को दोनों के बारे में सोचना पड़ता है। मैं यहाँ पर दोनों के लिए जो है नौकरी की अपडेट हो, अप्रेंटिसशिप की अपडेट हो, वो लेकर आता हूँ। आपको पता ही है थोड़े समय पहले मैंने एक कम्युनिटी टैब में एक क्वेश्चन रखा था जिस पर जो वोटिंग आई, वोटिंग मैं आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार आई। तो क्वेश्चन आप ऊपर देख सकते हैं, इसमें वोटिंग आईटीआई वालों की तरफ से 84% आई और नॉन आईटीआई वालों की बच्चों की तरफ से यहाँ पर 16% आई। अगर आपको ये पोल देखना है तो आपको जो है कम्युनिटी टैब में मेरे चैनल के मिल जाएगा इस ऑप्शन पे। तो मैं यहाँ पर जो नौकरी की अपडेट लेकर आया हूँ आपको उसकी जानकारी पूरी दे देता हूँ। तो ये जो नौकरी है भाई, ये ministry of communication and IT department के डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट इंडिया। तो यहाँ पर स्टाफ का ड्राइवर की नौकरी निकली हुई है। यहाँ पर जो टोटल पोस्ट है 15 ही पोस्ट है, ज़्यादा नहीं है। अनरिजर्व एससी, एसटी, ओबीसी और एक्स सर्विसमैन के लिए आप देख सकते हैं। और भाई ये नोटिफिकेशन थोड़ा ब्लर हो रखा है, आप भी इसकी इन्फॉर्मेशन जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ से देख लेना। फिर मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको जो है अच्छे से समझा सकूँ। तो यहाँ पर ये जो फॉर्म है इसका ऑफलाइन फॉर्म है। फॉर्म फिल करने के लिए आपका एक रुपया भी चार्जेस नहीं लगेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्म है। बस आपके जो पोस्ट ऑफिस के चार्जेस होते हैं वो आपको पे करने पड़ेंगे, जो भी आपके 10 रुपये 12 रुपये लगते हैं वो। तो भाई सजेस्ट करूंगा कि आप इसका फॉर्म जो है स्पीड पोस्ट से ना भेजकर नॉर्मल पोस्ट से भेज दें ताकि आपके कम पैसे लगें, क्योंकि यहाँ पर जो टाइमिंग है, डेट जो दे रखी है वो है 24 September 2018। तो अभी आपके पास बहुत समय है, करीबन डेढ़ महीने के आसपास टाइम है, तो आप अपना फॉर्म जो है नॉर्मल पोस्ट से भी भेज सकते हैं। यहाँ पर कौन अप्लाई कर सकता है इसकी जानकारी हम आपको आगे देंगे, पहले नॉर्मल चीज़ें बता दें। सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये के आसपास आपकी सैलरी रहेगी, बीस हज़ार ही आप समझ के चलें। आगे बढ़ते हैं, ये जो नौकरी है ये ऑल इंडिया लेवल की है, भारत के आप किसी भी स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर जो पोस्टिंग होगी आपकी मुंबई में होगी, आगे का जो भी प्रोसेस होगा वो आपका मुंबई में ही होगा। तो मुंबई के बच्चों से रिक्वेस्ट है कि वो तो इसका फॉर्म ना छोड़ें अगर एलिजिबल है तो, और बाकी अदर स्टेट से अप्लाई करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। अब क्वालिफिकेशन की बात करें तो भाई इस नौकरी के लिए आपको सिंपल 10वीं पास होना है और 10वीं पास के साथ जो है आपका driving licence for light and heavy motor vehicles वाला आपके पास होना चाहिए। भाई ऐसे बच्चे भी मेरे से रिक्वेस्ट करते हैं, इसलिए जो है मुझे इनकी भी रिक्वेस्ट जो है सुनने पड़ती है। अब यहाँ पर एक्सपीरियंस भी मांगा है, आपने ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होगा तो आपको जो है light and heavy motor vehicle का आपके पास जो है 3 साल का एक्सपीरियंस मिनिमम होना चाहिए, तब जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। और भाई यूट्यूब पे जो वीडियोस होती है ना, प्लीज़ आप उन्हें ध्यान से देखें, सावधान रहें फॉर्म को अप्लाई करते वक्त। जो भी चैनल आपको दिखता है अगर वो लगता है कि गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है, या तो आप खुद ही समझ जाएं या फिर मेरे को कमेंट कर दें, मैं भी आपको इन्फॉर्म कर सकता हूँ। डिजायर, डिजायरेबल क्वालिफिकेशन, इसको आप देखने की ज़रूरत नहीं है, ये जो है कंपलसरी नहीं है, इसे मत देखें आप।
सिलेक्शन प्रोसेस, तो भाई इसमें ना ही आपका कोई रिटन एग्जाम होगा, ना ही आपका कुछ अदर क्राइटेरिया रखा जाएगा, बस आपका होगा एक trade test. Trade test means आपका ड्राइविंग का यहाँ पर टेस्ट होगा, वो आपका मुंबई में होगा। अगर आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो यू आर सिलेक्टेड. तो ये जो है आपका नीचे फॉर्म दे रखा है, मैं भी आपको दिखा दूंगा कि कहाँ पर भेजना है, लेकिन आपको मैं एज बताऊं तो एज जो है यहाँ पर दे रखी है 18 से 27 साल। अगर आपकी एज 18 से 27 साल है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर एस सी एस टी को रिलैक्सेशन दिया हुआ है 5 साल का, ओ बी सी को 3 साल का, और बाकी जो एक्स सर्विसमैन का है उनको जो है यहाँ पर अलग से 10 साल का रिलैक्सेशन दिया हुआ है। बाकी ये जो है इसमें और भी क्राइटेरियाज हैं, इसे अच्छे से देख लेना। मैं आपको फॉर्म पर लेकर चलता हूँ और कहाँ भेजना अभी आपको दिखा दूंगा। ये इसका फॉर्म है और भाई बहुत ही ईजी है फॉर्म को फिल करना। अगर आपसे ना भरा जाए तो कमेंट बॉक्स से मेंशन करना, या फिर कोई भी दिक्कत आती है छोटी से छोटी तो ऊपर मैंने जो है आई बटन पे एक जो है आपको कॉलिंग करने का ऑप्शन दे रखा है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक वीडियो दिखेगी, वो वीडियो देखें। आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए मैंने समझाया, उसके थ्रू आप मुझे कॉल कर सकते हैं और कोई भी सवाल आप पूछ सकते हैं। तो ये जो है इसका फॉर्म है, फॉर्म को जो है आपको सेल्फ अटैच करना है, कहीं किसी और से जो है अटैच नहीं करवाना। ये लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट अटैच, ये आप अच्छे से देख लेना। सेल्फ अटैच करके आपको कहाँ पर भेजना है आपको बता देता हूँ। एक इंपॉर्टेंट बात, फोटो जो है ना, फोटो आप दो भेजेंगे, एक तो फॉर्म पर लगाएंगे और एक जो है आपको यहाँ पर लगाने पड़ेगी, अलग से जो है एनवेलप में भेजने पड़ेगी। और जो कल आपके लिए अप्रेंटिसशिप लेकर आया था उसकी मेरी तरफ से पूरी कोशिश रहेगी आपको जो है रात 12 बजे के आसपास उसकी वीडियो दे सकूं। अगर रात में नहीं दे सका तो आपको कल पक्का मिल जाएगी। जो ऑफलाइन फॉर्म था विशाखापट्टनम का उसकी बात मैं कर रहा हूँ। और यहाँ प्रॉपर एड्रेस दे रखा है, आप जो है इस पर ही फॉर्म को भेजेंगे। ये पूरा एड्रेस दे रखा है, अच्छे से देखना, ये पूरा एड्रेस आपको डालना पड़ेगा। कोई दिक्कत हो कमेंट आपके सामने है, आपके सामने मेरा कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन भी है, कैसे मुझे कॉल कर सकते हैं, आप ये प्रोसीड कीजिए। और भाई एक और बात, मैंने एक नया चैनल बनाया आप सबकी रिक्वेस्ट पे, आप बोल रहे थे फेस वीडियो बनाइए, तो उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वो वीडियो देखिए। अगर आपको कोई फीडबैक दे, देना है आप जो है वहाँ पर जाकर दे सकते हैं, मैं ज़रूर इस फीडबैक को एक्सेप्ट करूँगा। और अगर मुझे अच्छा लगा वो फीडबैक तो आगे भी उस चैनल पर आपको मेरी तरफ से वीडियोस मिलने लग जाएगी। उसमें जो है मैंने अपना फेस भी दिखाया है, वो वीडियो आप देख लेना। धन्यवाद। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो शेयर कर देना, कोई लाइक नहीं चाहिए, कोई अदर मुझे जो है आपसे कुछ नहीं चाहिए, बस जो है आप शेयर कर देना ताकि दूसरे कैंडिडेट्स की मदद हो सके। धन्यवाद।